और अभी हम गोल्ड इशू करना सीखेंगे इसको इसको की पन उसके लिए हम जाएंगे माटीरियल पे माटीरियल के बाद जौबग इशू मटीरियल इशू तू मैनिफैक्च्छर न्यू ट्रांजक्शन जो पार्टी को इशू हां इसको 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 नाम लिखिये जैसे डाइरो को इशू करना है इसके बाद मटीरियल डिटेल में आइटम में रहेंगे 995 जी सॉरी गोल्ड के लिए जी 995 कॉल्ड कॉल्ड यह हो गया डिस्कृप्षिन किसको दिया थिस्कृप्षिन किसको दिया तो अब ही डैरो के नाम ही हो रहा है नहीं को यह पर वेट में डालेंगे सीदे 100 ग्राम जितना वी हम इशू कर रहे हैं रेट में डालते हैं 50,000 नहीं 2500 5200 जिसलिए में नीया थैए 5200 सेड़ और सेव हां गया यह को ट्लिक किया एम परेंट इसलेक ड्यू थैश्या करिंट प्रेंट सँझेक देजर्ड व्यू प्रेंट अब हम इस मोड्यून में जो वेंडर के पास से जो जॉब वर्कर के पास से हमारे पास जुल्वी बनके आती है उसको हम इनवर्ट लेंगे गती सौब वेर में तो वह देखिया तो पहले हम ले रहे हैं जो हमारे कुद के डायमंड हमने उसको दिये हैं वह वेंडर से हम जुल्री इनवर्ट ले रहे हैं तो उसके लिए हम पहले जाएंगे जुल्री इनवर्ट जुल्री इनवर्ट जो भी बिलका डेट आता है वो बिलका डेट लेना है इनवर्ट डेट में जैसे आज चार तारिक अमर में भी बिलकल तुछ घुल्री जाएगी इस केस में हम आज भी लाया है तो यह सेम है और मेंड देट को कुछ नहीं करना है जिए इनवर्ट डेट एंवह हैं यह नहीं चाहिए अब उसके बाद हम सीदे आजेंगे manufacturer का नाम इस case में हमारा है क्लिस्ता कलिस्ता से हम invert ले रहे हैं यहाँ पर उसके बाद यह लोड पी ओ आइटम है इस पर क्लिक करना है अब यह दिखा रहा है कि उसके पास हमारा क्या-क्या बन रहा क्लिक करना है यह पर यहां पर लेखना है यह पर लिख पर हाएगा यह आपको शेक करना है यह पी सेम होना चाहिए जो आप इनवेर्ड ले रहे हैं अगर नहीं चले गा तो अगर हमें दो आइटम एक साथ इनवेर्ड लेने तो यह और फिर इदर भी क्लिक रश्चा है एक एक करके ही इनवेर्ड लेना पड़ेगा तो यह उसके बाद यह टिक टेक के जैसे कि बिल में 21.15 मिली है तो अपने को ये 10 है तो यहाँ पर 15 मिली है अब इसमें जो बिल में एक्जाक्ट गोल्ड का वेट होगा ये एक टेंटिटिटिव वेट है मास्टर का अभी जो एक्चुल बनके आया है जैसे इस केस में 20 ग्राम 090 बनके आया है वो डाल देंगे जगे 148 वजन आया जो बिल में टेटेल है वह हमें सेम इस तेन डालनी है जो क्लाइन का जो क्या बना आना है और इदर यह CZR की जगे हमें जो हमारा क्वालिटि लगा हुआ है वो डालना है वो क्वालिटि इनको कैसे बना चलेगा जो यह क्लाइन को यह क्लाइन देगे मास्टर शीट में देखके लेनी पढ़े गी किसको क्या गया हुआ है सो वो मैं बाद में explain कर दूंगा तो अभी इधर RD ARP हम दिखाते हैं इसके बाद हम लेवर डिटेल में जाएंगे इसमें लेवर की डिटेल इसकी डालेंगे making cost rate making cost rate इसकी जो भी making cost बिल में लिखी हुई है वो आपको लिखनी है और यह यह भी master में आपको चेक करनी है वो सकता है vendor आंए मास्टर में लेवर की चेक करनी है कि हमरी क्या रेट नाकी है उससे इस जै Remo impossibility दो इजाए और है जाए है तो यह कोतल एंगा का हुआ है अब द्रिझत कि मींच क्लिक करेंगे salamount नालना है इसका हाँ इसका फार्मिला यह है अगर सिंगल पीश है तो हंड़र रुपीश बस और इसकिपड़ाते हैं ग्रीम पीश कार्ज से रुपीश है शे तो ऐसे ही खुल जाएगा और अगर सिंगल पीस है तो खाली सेफ करेंगे यह सिंगल है तो मैंने सेफ करेंगे अब यह पूरा प्रोसेस करने के बाद अब इसका नेक्स टेप है हमें इस प्रोड़क को परचेज में लेना है तो उसके लिए वापस जूलरी में जाएंगे परचेज जूलरी इसके पाद नियू ट्रांजक्शन इसी का कर रहे हैं तो इसी पर उसमें दिखेगा पर इस बीडिक कर दो कि कलिस्ता जो अभी हमने किया था उसको कंप्लीट करेंगे कलिस्ता आगे पर रिमार्क में बिल नंबर लिखना है बिल नंबर के पोर इजेंपल के जाश वन तू तू तूज थूज़न फून्टीटीट्व ए जो भी बिल नंबर उसके बिल पे लिखा हुआ है इंवाइस नंबर वहम लिखेंगे इसी रिमार्कस पर देट इसके बाद हम आइटम डिटेल में जाएंगे यह आइटम डिटेल में इसमें क्लिक करेंगे यहां से बता दो जी जी क्यों किया वो सब सिल्वर का था और अपने गोल का ही मोल लिए ना तो जी करेंगे तो पता चलेगा कि इतना इंवन दिया है और कितना पच्चे से बाद लिए नहीं नहीं यह स्टर में जिता जाया अभी क्या है तो अपने को एक एक टूर ने से अच्छा जी करेंगे क्योंकि यह बाकी जो भी दिखा रहा है यह जी करेंगे तो गोल का प्रोडक्त आजएगा अब इस पाद। यहां पर मल्टिपल पीचिज हैं तो आपको यह सबेकरना है अभी आपने कौन कौन से पीस लिया है यह कौन सा पीस लिया है आगर मुल्टिपल पीस लिया तो मैं एक यहां सबक्नाट कर रहा हूं यह वाले arrow पर क्लिक करेंगे यह साइड आ जाएगा अब इसके बाद यह राइट पर क्लिक करेंगे यह सारी डिटेल लेदर आ गई जोल्री डिटेल में जाना है अब वापस जोल्री डिटेल में हम जाएंगे अभी यह अमाउंट हमको मैच करना है बिल से यह मैच होना चाहिए यह लेबर का टोटल है बिल का नहीं है अब बेच करना है डाइमंड वेट मेच करना है और गोल्ड वेट मेच करना है दोटल हमको मैच करना है और यह वन पॉइंट-पॉएंट टोटल मैच करना एंस आरे टोटल्स के मैच करने डाइमंड पीस एवरिटिंग शुट मैच अगर सिंगल पीस है तो एजी है और सब मिला के है तो टोटल इधर मैच होना चाहिए सबका इसके बाद इधर करना है क्लिक करना है इधर अब हम पहले वेंडर को TDS काटते हैं तो TDS काटेंगे उसका इस पेडल कि इस पेडल कि इस तो फॉपरसेंट होगा प्रप्राइट रहेतो वन परसेंट है करना पड़ेगा कैल्कुलेटर से जैसे इस केस में 11,407 रुपे यह काई के है मैडम पाई पोर्थ यह तो अल्रेडी कैल्कुलेट होते आ रहा है किस चीज़ के हैं कि पांच परसेंट जूड़ के आ गया है जूड़ा वही है ऑटोमाटिक जूड़ के आ रहा है ठीक है तो इस अमाउंट पर टीडियेश काटना है राइट तो कैसे काटेंगे अगें इधर जाएंगे कितना हुआ एक सोचे रुपे एक सुचे रुपे एक सुचे रुपे हम टीडियेश काटेंगे इनका यहां पर एक सुचे रुपे हैं और इसको सेफ करना है यहां इसको सेफ किया यह जूलरी हमारी जमा हो गई यह जूलरी हमारी जमा हो गई अभी इसको प्रॉसेस रह गया है नहीं पर्चेस भी हो गया अभी इसका हाँ एक हाली हमें टैग और प्रिंट करना पड़ेगा तो उसके लिए कैंसल यह यह टैग प्रिंट का आइकॉन है और इसको डिटेल को इस साइड आप ले लो यह बटन दबा के और सीधे प्रिंट है तो यह यहां से इस बटन को दबाओ गया प्रिंट आ जाएगा ठीक है इस मॉडियूल में अब हम क्लाइन को बिल कैसे करना है वो देखेंगे जुल्री तो हमारे पास वेंडर से बनके आ गई है अब उसको क्लाइन को सेल करना है तो वो हम कैसे करेंगे पहले हम एक्जिट अब हम स्टार्ट करेंगे जुल्री जुल्री सेल जुल्री सेल क्लाइन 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 नाम यह जो भी हमारा कस्टोमर है मान लीजे आपू शेंच्वरर है आइटम डिटेल अब हम सीधे जाएंगे आइटम डिटेल में यह एड़ आइटम करेंगे फिर अपने पास फिजिकल फिच्ट रहते ही है तो उसमें ज्वेल कोड रहे है तो ज्वेल कोड यहांपर टैक करेंगे अभी जो भी ज्वेल कोड है जो टैक पे ज्वेल कोड है वो हमको डालना है जैसे इस केस में टू जिरो वन जिरो वन नाइन है तो डबल क्लिक नीचे इसको डबल क्लिक करेंगे यह पीस आ गया यह आप फिजिकल पीस से पिक्चर चेक कर लीजे यह सेम होनी चाहिए यह अच्छा अल्रेडी दर शिफ्ट होगे डबल क्लिक करके अबी और एक पीस लेना है नहीं एक बहुत है अगर एक पीस और लेना हो तो वापस क्या यहां पे यहांपे यहांपे क्लिक करके वापस हो इधर यह तो इस से शिफ्ट कर लीजे या डबल क्लिक करके इधर शिफ्ट कर लीजे एक करी लेते हैं चलिए एक एक और पीस ले ले गया मान लिजे यह वाला पीस है तो इसका स्टाइल नंबर लिखना पड़ेगा तू जिरो वन डबल लिखते आगया अजा अल्रडी आई गया यह यह वाला पीस है अभी यह दो पीस है जो हमें बिल करने हैं अब हम करेंगे एफ एट उससे क्या होता है जो डीटेल डालना है वोकिल को एफ एट किया फॉंक्शन एफ फॉंक्शन और एफ एट मिलाके दबाएंगे तो यह आगया अभी डामेंड डालना है तो अचा एक बार डालेंगे सब में आसने के पेल हो जाएगी तो जो क्वालिटी है वो आप टैग पे चेक करिए क्या या उसको वेंडर के मास्टर से भी चेक करिए कि क्या क्वालिटी लेता है और उसकी डाल दीजिए रेट डलेगी यहां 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 तो यह है फर्स्ट एयार्पी माइनस एलेवन गिये हम 40,000 बेचते हैं और एक्जाल्पल माइनस टू हम 42,000 बेचते हैं एल्बी हम 36,000 बे पर एप में से देखके निकालना पड़ेगा अभी जैसे पॉर एटीन केटी का रेट चारजार है यहां पर यह ग्रीन बटन टिक पर करना है तो यह आपका डेटा से होगया अभी वापस function f8 करेंगे function f8 किस पे पुछी पी प्रेटा यह प्रेट करेंगे अभी हम मेकिंग पे जाएंगे मेकिंग क्या लगेगी जैसे चाहरे मेकिण रेट आयेगी फोट फेट और इधर बी और अगर इम्पोर्टेट कुछ यह वाई नीचे लिखरेगा अगर या कोई पीस में कार्ट से पकड़ता है यह पीस है नहीं इसलिए बनना पकट है इसमें हमारे पास कुछ इंपोर्टेट लाइन दी है पर अगर वो पीस आप सलेक्ट करोगे तो आटोमेटिकली इदर कास्टिंग कीज़ेगे वो इंपोर्टेट में मेकिंग रेट यूजिली 800 रुपे ग्राम है और लॉस है 5% वो इ शुक्राइब बातता हूं अभी इस ही वो करते हैं वह बात में करते पहले कंप्छंट अब यह करने के बाद आपने डाल दी अब फंक्शन एफिक्स करेंगे अब अब शिक्स, पॉंचिन एप सिक्स नहीं हाए। पॉंचिन एप सिक्स नहीं हाए। को इन दयासे भी होसुँदा है। अभी करनाइगा है। ग्रोस पे चाहिए। अच्छा अभी हम कुछ theatre हैं कुछ कस्टूमर्स को नेट वेट पे लिबट चाज करते हैं कुछста में ग्रोस वेट पे लिबट चार्च करते हैं वह आमृतको इदर करना पड़ेगा, पर इसको हम ग्रॉस वेट पर करते हैं तो नेट वेट प्लस डामेंड तो यह इस पर आटमेटिक हो गया यह यह भी करना पड़ेगा इस सारे पीसे पर अलग अलग करना पड़ेगा अगर अभी जो मैं बता रहा था इंपोर्टेट पीसेज हैं और अपने 800 पर डाल दी और इसमें लॉस आइड करना है तो इधर आए पर जानेगा है और लेबर डिटेल और इधर लॉस डाल ये का और अब ये ङृप परसंट अपर और ये आजाएगा रवी स्काइब इसमें नहीं ले रहे हैं तो मैं जिरो कर देता हूं और यह ओके कर देता हूं अब जूल्री डीटेल में जाना है अब हम इसमें सर्टिफिकेट के पैसे लगाएंगे उसके लिए दर जाएंगे कि तो यह हम फिजिकली चैक करेंगे टोटलड़ किता करें हो रहा है एक में तो आप लिए तो यह जो है यह टोडल है दौनों प्रॉडक्स का यह ग्रॉस वेट यह नेट वेट और यह डामन नवल फिफिटी टूट्डिट तो फिफ्टी टू इंटू अगेन आपको मास्टर में चेक करना है कि हम सर्टिपेट की कितने पैसे चार्च करने कस्टुमर को अभी इस केस में जैसे हम साथ सो रुपे चार्च कर रहे हैं तो साथ सो इन्टू पॉइंट फॉइंट फॉइंट फाइब तू बैसिकली कुछ तो हम इदर 364 डाल देंगे नहीं कर रहे हैं तो उसकी एक लिस्ट बनी हुई है कि कितना अमांट पर हम कितना चार्च करते हैं जैसे इदर पूटल अमांट अप्रॉप्रॉप्रॉपीज अब लिए फॉटिशिक्स ताउजन हो रहा है तो फॉटिशिस ताउजन पे प्रॉबलियां चार्च करेंगे यह आपको उसमें देखना है और यह ओके कर दीजिए ओटमेटिकली कंपाइल हो गया इसमें यह दर देखिए इधर आगया शिपिंग में अब ही सेफ करेंगे अब इसमें हम प्रिंट करेंगे तो अब इसमें हम प्रिंट करेंगे नो अब अब और सीक्टिकली करेंगे क्लिक करेंगे तो यह जो पैकिंग लिस्ट यह आपको चेक करना है अगयं कि यह कैरट बराबर रेड बराबर लगी हुए है कर भी कभी दर प्राइज नहीं आते हैं यह तो चेक लिच इन एवरी थिंग यह 18 का डेट है यह 15 का डेट है यह चेक करना है यह लेपर आंसो कहा होगे तो आपको करना पड़ेगा थे कि यह वाद को करना पड़ेगा 700 लगाई थी 500 आगे तो आपको वापस जाके एक बार उसको चेक करना पड़ेगा तहां मिस्टेक हो गई है अदरवाइस यह ओके है इसके आपको तीन प्रिंट चाहिए टाकिंग लेसके एक में कैबिन में जाता है एक कस्टूमर के पास जाता है और एक अपनी इंवोईस फा इंवोईस इसके चार प्रिंट ले जाएंगे दाट्सिट हो गया अपना यह बिलिंग कम्प्लीट हो गया और यह बिलिंग का भी मॉड्यूल कम्प्लीट हो गया है